हाय गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel MNG studio में। आज हम इस वीडियो में 29 से 30 दिसंबर 2023 के daily current affair के क्वेश्चन देखने वाले हैं। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को याद से सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जल्दी से जल्दी शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन रहा आपके सामने, मुख्य सचिवों का तीसरा सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जा रहा है? Where is the third conference of chief secretaries being organise? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, नई दिल्ली में हाल ही में मुख्य सचिव का तीसरा सम्मेलन आयोजित किया गया है। हमारे भारत के पीएम नरेंद्र मोदी जी ने मुख्य सचिव के तीसरे राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है। यह सम्मेलन 27 से 29 दिसंबर 2023 तक आयोजित किया गया है। इसका मुख्य विषय ईज ऑफ लिविंग है। इसका पहला सम्मेलन जून 2022 में धर्मशाला हिमाचल प्रदेश में हुआ था और इसका दूसरा सम्मेलन जनवरी 2023 में दिल्ली में आयोजित किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य कल्याणकारी योजनाओं तक आसान पहुंच पर विशेष जोर दिया जाएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, ली सुन क्यून का निधन हो गया है, वह किस देश के फेमस एक्टर थे? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option D, Lee Sun Kyun South Korea के फेमस एक्टर थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, अदुदम आंध्र की शुरुआत किस राज्य में हुई है? Adudam Andhra started in which state? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आंध्र प्रदेश में अदुदम आंध्र की शुरुआत हुई है। इस क्वेश्चन में ही इसका आंसर छुपा हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रेड्डी ने गुंटूर में खेल उत्सव अदुदम आंध्र कार्यक्रम का उद्घाटन किया है। अदुदम आंध्र आंध्र प्रदेश में अब तक का सबसे बड़ा खेल टूर्नामेंट है। इस टूर्नामेंट में cricket, volleyball, kabaddi, kho kho, badminton doubles जैसे कई गेम्स खेले जाएंगे। यह टूर्नामेंट 26 दिसंबर से 10 फरवरी 2023 तक 47 दिनों के लिए आयोजित किया जा रहा है। आंध्र प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। आंध्र प्रदेश का गठन 1 नवंबर 1956 में हुआ था। आंध्र प्रदेश की कैपिटल अमरावती है। राज्यपाल एस अब्दुल नज़ीर है और वहाँ के सीएम जगन मोहन रेड्डी जी है। आंध्र प्रदेश में विधानसभा सीट 175 है और राज्यसभा सीटें 11 है और लोकसभा सीट 25 है। हाल ही में मुख्यमंत्री ने विशाखापट्टनम को राजधानी बनाने की घोषणा भी की है। दोस्तों, आपको हमारे वीडियो का content अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
जम्मू कश्मीर पुनर्गठन संशोधन अधिनियम 2023 को लागू करने के लिए किस मंत्रालय ने अधिसूचना जारी की है? Which ministry has issue a notification to implement the Jammu and Kashmir Reorganisation Amendment Act 2023? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, गृह मंत्रालय ने हाल ही में जम्मू कश्मीर पुनर्गठन संशोधन अधिनियम 2023 को लागू करने के लिए अधिसूचना जारी की है। आइए थोड़ा समझ लेते हैं क्या है तो ये। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने जम्मू कश्मीर पुनर्गठन संशोधन अधिनियम 2023 और जम्मू कश्मीर आरक्षण संशोधन अधिनियम 2023 के प्रावधानों को लागू करने के लिए अधिसूचना जारी की है। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन संशोधन अधिनियम 2023 के प्रावधान लागू होने के बाद राज्य की विधानसभा में सीटों की संख्या 107 से बढ़कर 114 हो गई है। पहले जम्मू में 37 सीट थी, अब 43 है और 46 सीट थी, अब 47 है। इस अधिनियम के अनुसार 60 सीटें अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व है, पहले 6 सीट थी, अब इसमें एक ऐड हो गई है और 9 सीटें अनुसूचित जनजाति के विधायकों के लिए आरक्षित होगी। पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर के लिए विधानसभा की 24 सीटें आरक्षित की गई हैं। इस विधेयक के जरिए सरकार ने राज्य के विस्थापितों जैसे कश्मीरी पंडित के लिए दो व्यक्तियों, जिसमें एक महिला सदस्य होगी, और पाक अधिकृत कश्मीर के विस्थापितों के लिए एक सीट आरक्षित करने का प्रावधान भी किया है। आरक्षण अधिनियम के प्रावधानों के तहत देश के दूसरे राज्यों की तरह ही जम्मू कश्मीर और लद्दाख में भी ओबीसी, एससी, एसटी और सामान्य वर्गों के गरीबों को आरक्षण की व्यवस्था की गई है। पहाड़ी समुदाय से जुड़ी कई जातियों को भी एसटी का दर्जा दिया जाएगा। आइए आगे बढ़ते। अगला क्वेश्चन रहा आपके सामने, Which space agency will launch the polarimetry mission XPoSat on 1 January 2024? किस अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा 1 जनवरी 2024 को पोलामेट्री मिशन एक्सपोसेट लॉन्च किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इसरो ने हाल ही में 1 जनवरी 2024 को पोलामेट्री मिशन एक्सपोसेट लॉन्च करने की सूचना जारी की है। इसरो 1 जनवरी 2024 को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से देश का पहला पोलामेट्री मिशन एक्सपोसेट लॉन्च करेगा। इसे P S L V C fifty eight के मदद से लॉन्च किया जाएगा। एक्सपोसेट भारत का पहला और दुनिया का दूसरा पोलरीमेट्री मिशन है। एक्सपोसेट यानी इसका full form x-ray polarimeter satellite है। एक्सपोसेट को इसरो और रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट बेंगलुरु कर्नाटक के सहयोग से विकसित किया गया है। एक्सपोसेट का लक्ष्य ब्रह्मांड के 50 सबसे चमकीले स्रोतों की स्टडी करना है। This satellite will be installed in the low earth orbit of. इस सैटेलाइट को 500 से 700 किलोमीटर पृथ्वी की निचली कक्षा में विस्थापित किया जाएगा। सैटेलाइट का जीवन लगभग 5 वर्ष तक होगा।
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। India and which country have sign the Kudankulam plant agreement for future power supply. Bharat और किस देश ने भविष्य के लिए बिजली आपूर्ति हेतु कुडनकुलम संयंत्र समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका आंसर है ऑप्शन बी, रशिया के साथ भारत ने भविष्य के लिए बिजली आपूर्ति हेतु कुडनकुलम संयंत्र पर कुडनकुलम संयंत्र समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ये कुडनकुलम संयंत्र क्या है, आइए समझ लेते हैं डिटेल्स में। तो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने पाँच दिवसीय यानी कि 25 से 29 दिसंबर 2023 दौरे के लिए रूस की यात्रा पर गए हैं। भारत और रूस ने तमिलनाडु के कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र की भविष्य की बिजली उत्पादन इकाइयों के निर्माण से संबंधित समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। कुडनकुलम परमाणु ऊर्जा संयंत्र के बारे में जान लेते हैं। तमिलनाडु के तिरुनेलवेली जिले में चेन्नई से 650 किलोमीटर दक्षिण में ये स्थित है। इसका निर्माण तमिलनाडु में मार्च 2022 में आरंभ हुआ था। कुडनकुलम भारत का सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा स्टेशन है। कुडनकुलम की पहली बिजली इकाई 10,000 मेगावाट की क्षमता से लगातार क्रियाशील फरवरी 2016 में थी। अब इसकी यूनिट तीन और चार का निर्माण 2017 में हुआ था। Next question, Namma cargo truck service has started in which state? Namma cargo truck सेवा किस राज्य में शुरू हुई है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कर्नाटक में नमना कार्गो ट्रक सेवा हाल ही में शुरू हुई है। कर्नाटक राज्य सड़क परिवहन निगम ने नमना कार्गो ट्रक सेवा की शुरुआत की है। इस ट्रक सेवा का उपयोग माल ढुलाई व्यवसाय में किया जाएगा। इसकी शुरुआत कर्नाटक के परिवहन मंत्री रामलिंगा रेड्डी ने की है। अगले वर्ष 2024 में इसके 500 ट्रक शामिल किए जाएंगे। दोस्तों, आपको हमारे वीडियो का content अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देंगे तो हमारा मोटिवेशन बढ़ता रहेगा और हम आपके लिए ऐसे वीडियो बनाते रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस देश में पहली बार हिंदू महिला डॉक्टर सवीरा प्रकाश ने आम चुनाव के लिए नामांकन दाखिल किया है? In which country for the first time Hindu woman doctor Savira Prakash has filed nomination for the general election? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पाकिस्तान की डॉक्टर सवीरा प्रकाश ने आम चुनाव के लिए हाल ही में नामांकन दाखिल किया है। पाकिस्तान में खैबर पख्तूनख्वा के बुनेर जिले में हिंदू समुदाय की सदस्य डॉक्टर सवीरा प्रकाश ने देश में आगामी आम चुनाव में एक सामान्य सीट के लिए अपना नामांकन पत्र दाखिल किया है। Savira Prakash is expected to contest the election on Pakistan People's Party ticket.
सवीरा प्रकाश पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ने की उम्मीद है। पाकिस्तान चुनाव आयोग के अनुसार अब सामान्य सीटों पर पाँच परसेंट महिला उम्मीदवारों को शामिल करना अनिवार्य है। General election are to be the held in Pakistan on 8 February 2024 to elect members of the six National Assembly. Pakistan में सोलहवीं नेशनल असेंबली सदस्यों में चुनाव के लिए 8 फरवरी 2024 को आम चुनाव होने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्रीय कैबिनेट ने किस राज्य में दीघा सोनापुर को जोड़ने वाले पुल को मंजूरी दी है? In which state has the Union Cabinet approve the bridge connecting Digha to Sonapur? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बिहार राज्य ने हाल ही में दीघा सोनापुर को जोड़ने वाले पुल को मंजूरी दे दी है। आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति में गंगा नदी पर 4556 मीटर 4.56 किलोमीटर लंबे नए पुल के निर्माण को मंजूरी बिहार सरकार ने दे दी है। यह पुल बिहार में दीघा से सोनापुर जिले के बीच सिक्स लेन का ब्रिज होगा, जैसे कि आपने अभी अभी फोटो में देखा है। इसकी कुल लागत 3064.45 करोड़ रुपए आई है। इस परियोजना का उद्देश्य the project aims to provide faster mobility, आवागमन और बिहार के उत्तर और दक्षिण हिस्से के बीच बेहतर कनेक्टिविटी प्रदान करना है। अगला क्वेश्चन, संतोष झा किस देश में भारत के राजदूत बने हैं? Santosh Jha has become the ambassador of India to which country? इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन ए, श्रीलंका में संतोष झा भारत के राजदूत बने हैं। तो संतोष झा किसकी जगह पर भारत के राजदूत बने हैं, आइए देख लेते हैं। संतोष झा ने आधिकारिक तौर पर श्रीलंका में भारत के नए दूत के रूप में कार्यभार संभाला है। संतोष झा ने गोपाल बागले की जगह ली है, जिन्हें ऑस्ट्रेलिया में भारत के अगले उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। अब श्रीलंका की बात आई है तो इसके बारे में जान लेते हैं। श्रीलंका की राजधानी कोलंबो और श्री जयवर्धनेपुरा है और वहाँ के प्रेसिडेंट रानिल विक्रमसिंघे जी है। श्रीलंका के प्रधानमंत्री दिनेश गुणवर्धने हैं और वहाँ की करेंसी श्रीलंकाई रुपया है। दोस्तों, आपको हमारे वीडियो का content अच्छा लग रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आप कमेंट बॉक्स में अपनी कमेंट करोगे तो हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा और हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे टॉपिक के साथ नई नई वीडियो बनाते रहेंगे। और इसी के साथ आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सरकार द्वारा आरक्षण के लिए विकलांगता श्रेणियों की संख्या तीन से बढ़ाकर कितनी कर दी गई है? The number of disability categories for reservation has been increase by the government from three to how many?
इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, थ्री से बढ़ाकर पाँच श्रेणियां कर दी है, जिसमें सरकार ने विकलांग व्यक्तियों के लिए आरक्षण के लिए विकलांगता श्रेणियों की संख्या तीन से बढ़ाकर पाँच कर दी है। श्रेणियों में पहले तीन श्रेणियां थी, जैसे कि अंधापन और कम दृष्टि, बहरापन और सुनने में कठिनाई, सेरेब्रल पाल्सी, ठीक हुए कुष्ठ रोग, बौनापन, एसिड अटैक पीड़ित और मस्कुलर डिस्ट्रॉफी सहित लोकोमोटर विकलांगता थी। अब इसमें दो श्रेणियां ऐड हो गई हैं, जैसे कि ऑटिज्म, बौद्धिक विकलांगता, विशिष्ट सीखने की विकलांगता और मानसिक बीमारी। खंड एक से चार के अंतर्गत बहरे अंधत्व सहित व्यक्तियों में से बहु विकलांगताएं हैं। दोस्तों, आपको हमारे वीडियो का कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। 85 बैडमिंटन राष्ट्रीय चैंपियनशिप का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? Who has won the men's single title of the 85 badminton national championship? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हाल ही में चिराग सेन ने the men single title of the 85 badminton national championship. अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has pre-qualified the second malaria vaccine manufactured by Serum Institute of India? Serum Institute of India द्वारा निर्मित दूसरे मलेरिया वैक्सीन को किसने हाल ही में प्री क्वालिफाई कर दिया है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डब्ल्यू एच ओ ने सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा निर्मित दूसरे मलेरिया वैक्सीन को हाल ही में प्री क्वालिफाई कर दिया है। दोस्तों, ये थे आज के हमारे दो दिन के करंट अफेयर के क्वेश्चन। आपको हमारे वीडियो का कंटेंट अच्छा लग रहा हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आप अपनी कमेंट फीडबैक में देंगे तो हमें ऐसे ही मोटिवेशन मिलता रहेगा, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे टॉपिक के साथ नए नए वीडियो लाते रहे। कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ज़रूर कीजिए और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। तब तक के लिए बाय।